स्वागत है एक बार फिर आपका अपने चैनल HatkePredictor में। इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्श वनडे कप का, जो TasmaniavsSouthAustralia के बीच में मैच होने वाला है। खेला जाएगा सेम क्रिकेट ग्राउंड पर, जहां पे एक दिन पहले तास्मानिया और विक्टोरिया का मैच हुआ था, जो इस सेम ग्राउंड पे ही खेला गया था, सिटी पावर सेंटर या फिर सेंट किल्डा और जंक्शन ओवल पे। और यहाँ की पिच रिपोर्ट की बात करें तो पूरा पूरा देखो न्यूट्रल विकेट है। अब यहाँ पे उतना कुछ तो पता नहीं, लेकिन इतना ज़रूर पता चला है कि विकेट न्यूट्रल है, बैट्समैन और बॉलर दोनों को यहाँ पे सपोर्ट अच्छा खासा मिलने वाला है। रिसेंट मैचेस भी अगर उठा के देखोगे तो बैट्समैन प्लस बॉलर्स दोनों यहाँ पे अच्छा करते हुए दिखे हैं और लास्ट मैच में भी सेम वही होते हुए हमें यहाँ पे दिखा था। एवरेज स्कोर ढाई सौ, ढाई सौ के ऊपर यहाँ पे बनते हुए दिख सकता है। वेदर रिपोर्ट में बारिश का कोई चांसेस है नहीं। अब लास्ट मैच की बात करें तो जो विक्टोरिया और तस्मेनिया के बीच में हुआ था, जहाँ पे विक्टोरिया 222 पे ऑल आउट हो गई थी तास्मेनिया के अगेंस्ट में, और तास्मेनिया ने उस मैच को चेस कर लिया था 225 करके 4 विकेट के नुकसान पे। इसमें जॉर्डन सिल्क वगैरह का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा था उस मैच में भी। अब यहाँ पे टोटल देखो, पेसर्स ने 6 विकेट निकाला था, स्पिनर्स ने 7 विकेट निकाला था। अब ये यहाँ पे 5 2 4 6 टोटल कैलकुलेट कर लेना, ये दो चौदह विकेट यहाँ पे गिरे, ये पूरा 14 विकेट का यहाँ पे टैली है। एक रनआउट हुआ था तो यहाँ पे आपको टोटल 13 विकेट दिख रहे हैं। अब फर्स्ट इनिंग्स में फास्ट ने 4 निकाला था, स्पिन ने 5 निकाला था। सेकेंड इनिंग्स में फास्ट ने 2, स्पिन ने 2, यानी कि एक बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है यहाँ पे। स्पिनर्स प्लस पेसर्स दोनों यहाँ पे अच्छा करते हुए दिखे हैं। अब इस वीडियो में आपको क्या-क्या देखने को मिल जाएगा, 50 ओवर का स्टैट्स, कौन ओपन कर सकता है, probable playing 11, important players, grand league players, head to head stats, venue stats, last year का स्टैट्स और स्क्वाड डिटेल्स, स्क्वाड का डिक्लेयर हुआ है और कौन-कौन यहाँ पे खेलने वाला है, कौन सा प्रोबेबल प्लेइंग 11 यहाँ पे हो सकता है। अब थोड़े फैक्ट्स याद रखना भी जरूरी है। देखो जॉर्डन सिल्क जो है उससे ज़्यादा रन ट्रेविस हेड ने यहाँ पे बनाए हैं। मतलब Jordan Silk second highest run scorer है इस सीज़न का। फर्स्ट रन स्कोरर जो है वो है ट्रेविस हेड, जो कि 171 रन इसने किए हैं 142 की स्ट्राइक रेट से। एक मैच में लगभग 140 का स्कोर इसने शायद खड़ा किया था ट्रेविस हेड ने। और अगर ओडीआईज में जब भी देखते हो ना, मतलब ओडीआई नहीं वनडे मैचेस में जब भी डोमेस्टिक मैचेस होता है तो सबसे ज़्यादा बाउंड्रीज यहाँ पे ट्रेविस हेड के ही लगते हैं, मतलब ऐसे मैचेस में। तो यहाँ पे ट्रेविस हेड आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक हो सकती है। उसके बाद आता है यहाँ पे साउथ ऑस्ट्रेलिया और तास्मानिया। टोटल 52 टाइम्स अभी तक खेले हैं हेड टू हेड में, 1971 से लेके 2021 तक अभी तक टोटल 52 टाइम्स इन्होंने खेला है। और उसमें से 25 बार विक्टो-, टाइगर्स ने जीता है और 25 बार यहाँ पे साउथ ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। टाइगर्स 24 बार और साउथ ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे 25 बार जीती है। तो ऐसा नहीं है कि कोई यहाँ पे स्ट्रांग या वीक है, दोनों यहाँ पे सेम है, साउथ ऑस्ट्रेलिया और तस्मेनिया। एक अच्छा मैच आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जब लास्ट 2019 में जब ये लोग मिले थे, खेला मैं मैच खेला गया था कैरन रॉल्टन ओवल 2019 में, जिसमें साउथ ऑस्ट्रेलिया ने मैच जीता था। यानी कि रेड बैक्स, मतलब ये जो रेड बैक्स यहाँ पे लिखा हुआ है ना, वो साउथ ऑस्ट्रेलिया का टीम है जिसको रेड बैक्स कहा जाता है। सिक्स विकेट से उन्होंने जीता था और उसमें हाफ सेंचुरीज लगाई थी Jake Weatherald, Travis Head, Alex Carey. ये तीन प्लेयर्स उस मैच में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करते हुए दिखे थे। एक अमेजिंग फैक्ट अगर आपको जानना है तो यहाँ पे है, तस्मेनिया एक ऐसा रिकॉर्ड मेंटेन करके आ रही है, लास्ट चार मैचेस जो इनके दोनों के बीच में हुए वो चार को चारों का चार यहाँ पे तस्मेनिया जीती है। मतलब जो वनडे मैचेस इनका मार्श कप मान लो, जेएलटी वनडे कप मान लो, या फिर इनका एक और ऐसा ही पहले होता था जेएलटी वनडे कप से एक और इनका वनडे कप का नाम रहा था, वही चेंज होते होते अभी मार्श कप हुआ है, ठीक है। तो उस वनडेस में लास्ट का चार हेड टू हेड मैचेस अगर देखोगे तो चारों का चार यहाँ पे तस्मेनिया जीती है। उसके बाद कैलेब जुएल है जो कि 168 रन स्कोर किया है अगेंस्ट साउथ ऑस्ट्रेलिया के 86 के स्ट्राइक रेट से, और 45 परसेंट, सिर्फ 45 परसेंट इसके बॉल्स जो है, जो ये खेला है वो डॉट बॉल्स निकले हैं, बाकी का सब ये रन्स करते हुए दिखा है और अच्छे खासे बाउंड्रीज भी लगा लेता है। थोड़ा अच्छा खेलता है यहाँ पे जब भी खेलता है साउथ ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट में। उसके बाद आता है एलेक्स केरी। जब ये लास्ट मैच में ये लोग मिले थे तो 80 नॉट आउट की पारी खेली थी एलेक्स केरी, और रिसेंट लास्ट मैच में भी 99 करके आ रहा है, तो एलेक्स केरी भी यहाँ पे थोड़ा डेंजर हो सकता है। ड्रीम इलेवन के अलावा कोई और एप्लीकेशन पे खेलना चाहते हो तो इलेवन चैलेंजर्स पे खेल सकते हो, जहां पे इंस्टेंट विड्रॉल मिलेगा दो मिनट के अंदर, पाँच मिनट का एक्स्ट्रा डेडलाइन बास्केटबॉल में, दो मिनट का एक्स्ट्रा डेडलाइन फुटबॉल अगर आप खेलते हो तो। सेकेंड इनिंग्स फैंटेसी है, हंड्रेड परसेंट बोनस यूसेज है और फ्री गिव अवेज भी हर इतवार को यहाँ पे होता है। टेस्ट मैच में आपको चार इनिंग्स के कॉन्टेस्ट मिल जाएंगे, आराम से जीत सकते हो। लेस एंट्री फी है अगर ड्रीम इलेवन वगैरह से कंपेयर करोगे तो, और कंपटीशन लेवल भी अभी नया फैंटेसी ऐप है तो आपको कंपटीशन लेवल यहाँ पे बहुत कम मिलेगा, तो जीतने का चांसेस यहाँ पे आपके लिए ज़्यादा हो सकता है। Refer Code और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारा Refer Code डालोगे तो थोड़ा एडवांटेज में रहोगे, जो फ्री गिव अवेज वगैरह आते हैं तो ईजिली हमारे मतलब जो भी हमारे चैनल के थ्रू जुड़े हैं वो आराम से जुड़ सकते हैं। अब टेलीग्राम पे जुड़ना है तो भी सेम है, अट HatkePredictor सर्च कर लेना, येलो कलर का लोगो मिल जाएगा जहाँ पे करीब हज़ार एक सौ के आसपास मेंबर्स हैं, आप भी चाहो तो जुड़ सकते हो, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे लास्ट पांच हेड टू हेड मैचेस की। तस्मेनिया चार जीती है, साउथ ऑस्ट्रेलिया एक जीती है। ये एक के बाद जो चार ये जीती है ये कंटिन्यूस जीती है। अब यहाँ पे तस्मेनिया का डिक्लेयर्ड स्क्वाड, इन्होंने लास्ट मैच में तेरह प्लेयर का स्क्वाड दिया था, इस मैच में पंद्रह प्लेयर का स्क्वाड दिया है। कौन कौन इंक्लूड हुआ है, एक तो जेरॉड फ्रीमैन है और दूसरा रिली मेरेडिथ है। ये दो प्लेयर्स आपको इस स्क्वाड में इंक्लूड होते हुए दिखे हैं। और रिली मेरेडिथ का खेलने का चांसेस बहुत ज़्यादा है, खेल सकता है, 99% चांसेस है Riley Meredith in the playing 11 हो सकता है। अब इसका लास्ट मैच में जो बताया था वही सेम रहेगा। यहाँ पे सिर्फ थोड़ा यहाँ पे सैम रेनबर्ड, इनका टिम पेन वगैरह का अभी के लिए हटा देते हैं इस मैच के लिए। अब देखो यहाँ पे डरमोट नहीं खेलेगा, मैथ्यू वेड ट्रैवल नहीं किया, रिली मेरेडिथ अवेलेबल है इस गेम के लिए और यहाँ पे जैरोड फ्रीमैन को स्क्वाड में ऐड किया गया है। अब तास्मेनिया के प्रोबेबल प्लेइंग 11 की बात करते हैं। टिम पेन दो मैचेस 28 36 डिसेंट स्कोर है, बड़ा कर सकता है, ऑस्ट्रेलिया का कैप्टन है टेस्ट क्रिकेट वगैरह में, तो टिम पेन आपको अगर रुक गया क्रीज पे तो आपको 100 प्लस का स्कोर खड़ा करते हुए भी दिख सकता है टिम पेन। उसके बाद आता है कैलेब जुएल, जो कि टोटली आउट ऑफ फॉर्म है, बहुत कम लोग इसको लेकर चलेंगे। एक अच्छी differential pick against South Australia के साथ अच्छा रिकॉर्ड है हेड टू हेड वगैरह में, तो ये प्लेयर आपको अच्छा करते हुए दिख सकता है। उसके बाद आता है जेक डोरान, एक डिसेंट पिक रहेगी। मैकलिस्टर राइट एक अच्छी पिक है। उसके बाद जॉर्डन सिल्क, दोनों मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस, 77 69 not out. Beau Webster का डिसेंट परफॉर्मेंस रहा है, 15 रन प्लस एक विकेट, छः not out plus दो विकेट दो मैचेस में। उसके बाद टॉम एंड्रयूज, पहले मैच में एक मेडन डाला था, विकेट लेस गया था, लेकिन इस ग्राउंड पे अच्छा परफॉर्म करते हुए दिखा था, तीन विकेट लेते हुए। अब ये जो स्कोर्स यहाँ पे है ना, ये मान के चल सकते हो एज ए वेन्यू रिकॉर्ड, इसी वेन्यू पर इन्होंने ये स्कोर्स खड़े किए हैं, ठीक है। नथन एलिस ने लास्ट मैच में एक विकेट निकाला, उससे पहले तीन विकेट। जैक्सन बर्ड एक एक विकेट दोनों मैचेस में, सैम राइनबर्ड जीरो विकेट एक विकेट और पीटर सिटल लास्ट मैच में खेलते हुए दो विकेट निकाला था अगेंस्ट विक्टोरिया। अब यहाँ पे सैम राइनबर्ड की जगह पे रिली मेरेडिथ को अंदर लाया जा सकता है। अब इनका हेड टू हेड स्टैट्स देखते हैं विक्टोरिया के अगेंस्ट कैसा इनका परफॉर्मेंस है। 2016 से लेकर 2019 तक जो पांच मैचेस हुए थे उसका कैलकुलेशन यहाँ पे दिया हुआ है। टिम पेन एक मैच खेला था जिसमें 44 रन इसने किए थे। कैलेब जुएल सिर्फ दो ही मैच खेला है, स्कोर 168 इसने किया है, एक सेंचुरी भी है मेरे ख्याल से इसमें। उसके बाद जॉर्डन सिल्क, इसका भी अच्छा रिकॉर्ड है, चार मैचेस में 196। ब्यू वेबस्टर उतना कुछ खास नहीं, चार मैचेस 36 रन दो विकेट। नथन एलिस दो मैच दो रन एक विकेट निकाल पाया। उसके बाद जैक्सन बर्ड चार मैच में दो विकेट। रेली मेरेडिथ का घातक परफॉर्मेंस है, चार मैचेस में सात विकेट। जेरोड फ्रीमैन एक मैच चार रन जीरो विकेट। जेरोड फ्रीमैन एक ही मैच खेला है लिस्ट में, जो कि अगेंस्ट था यहाँ पे तास्मेनिया के, सॉरी अगेंस्ट था यहाँ पे साउथ ऑस्ट्रेलिया के। यहाँ पे विक्टोरिया लिख दिया है, माफ़ करना, ये जो है साउथ ऑस्ट्रेलिया है। तो ये इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड है। अब वेन्यू पे इनका क्या परफॉर्मेंस था, लास्ट मैच का तो ऑलमोस्ट सारा वही परफॉर्मेंस है। अब यहाँ पे इनके ज़्यादा प्लेयर्स नहीं खेले थे, जॉर्डन सिल्क और जैक्सन बर्डी इससे पहले एक एक मैच खेले थे। तो यहाँ पे फुल कैलकुलेशन टोटल यहाँ पे दिया हुआ है वेन्यू का। वेन्यू का इनका देख सकते हो तास्मेनिया का, हम ज़्यादा बात करेंगे यहाँ पे साउथ ऑस्ट्रेलिया की। इनका 2019 का स्टैट्स भी यहाँ पे दिया हुआ है, ये भी देख सकते हो। उसके बाद इनका ओवरऑल ओडीडी स्टैट्स इनका भी ऐड किया है रिली मेरेडिथ का, जेरोड फ्रीमैन का। रिली मेरेडिथ का लास्ट इस सीजन देखो छः मैचेस में ग्यारह विकेट निकाला था, फ्रीमैन एक मैच में जीरो विकेट और करियर का भी फ्रीमैन का एक ही मैच है जीरो विकेट। उन्नीस मैचेस में पच्चीस विकेट रिली मेरेडिथ ने टोटल निकाले हैं। इंटरनेशनल लेवल पर रिप्रेजेंट करता है, टी ट्वेंटीज वगैरह खेल चुका है इंटरनेशनल पे, तो एक बढ़िया पिक आपके लिए हेड टू हेड वगैरह देखोगे, वेन्यू देखोगे तो एक अच्छी पिक आपके लिए हो सकती है रिली मेरेडिथ की। उसके बाद साउथ ऑस्ट्रेलिया का डिक्लेयर्ड स्क्वाड। अब वेस्टर्न रेडबैक्स जो है जो स्क्वाड रिलीज किया है उसमें है Travis Head, Wes Agar, Alex Carey, Callum Ferguson, David Grant, Peter Hatzoglou, Spencer Johnson, Corey Kelly, Jake Lehmann, Harry Nielsen, Cameron Valente, Daniel Worrall और जेक वेदरल्ड। इन्होंने किसको ऐड किया यहाँ पे? जेक लेहमन को। लेहमन अंदर आया है, कौन इस किसकी जगह पे? टॉम कूपर की जगह पे। टॉम कूपर ये मैच मिस करेगा, टॉम कूपर नहीं खेलेगा, तो उसकी जगह पे यहाँ पे लेहमन को स्क्वाड में लिया गया और लेहमन के खेलने के चांसेस भी यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा है। रेड बॉल क्रिकेट जब भी एक रिसेंट खेल के आ रहा है जिसमें 80 रन इसने स्कोर किए थे 85 डिलीवरीज में अगेंस्ट एनएसडब्ल्यू में, तो इसी वीक में हुआ था, तो अच्छे फॉर्म में भी चल रहा है जेक लेहमन। ग्रैंड लीग वगैरह में एज ए प्लेयर लेकर चल सकते हो, एक डिफरेंशियल पिक का काम करके दे सकती है अगर फिर से अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिया होगा तो। बाकी ये जो प्लेयर्स यहाँ पे दिए हुए हैं ये स्क्वाड में है नहीं, तो ये खेलते हुए आपको नहीं दिखेंगे, ये कोई एक भी प्लेयर स्क्वाड में मौजूद अभी के लिए नहीं है। अब साउथ ऑस्ट्रेलिया का प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन, दोनों मैचेस में हैरी नियल्सन और जेक वेदरल्ड ओपन करते हुए दिखे थे। हैरी नियल्सन लास्ट मैच में 110 करके आ रहा है, उससे पहले पाँच, वेदरल्ड लास्ट मैच में 29, उससे पहले 6। उसके बाद आता है ट्रेविस हेड, पहले मैच में 29 बॉलिंग नहीं की, दूसरे मैच में 142 इसने खड़ा किया स्कोर लास्ट मैच में, प्लस एक विकेट भी निकाला हुआ था। एलेक्स केरी लास्ट मैच में डकआउट, उससे पहले 99। उसके बाद कैलम फर्ग्यूसन 27, 14, जेक लेहमन दोनों मैचेस में नहीं था। कैमरन वैलेंटे दो मैचेस में एक विकेट, कोरी केली दो मैचेस में एक विकेट, प्लस रन्स भी थोड़े बहुत किए हैं। डैनियल वोरल लास्ट मैच में खेला था, दो विकेट निकाला था इसने और दो मेडिन भी डाले थे, तो डैनियल वोरल भी बॉलिंग से आपके लिए एक बहुत बढ़िया पिक है। वेस एगर एक विकेट दो विकेट, बहुत अच्छा बॉलर है। पीटर हर्टजोग्लू विकेटलेस जा रहा है, लेकिन इस ग्राउंड पे एक डिफरेंशियल पिक ग्रैंड लीग में आपके लिए काम कर सकती है, क्योंकि स्पिनर्स के लिए थोड़ा सपोर्ट मिल रहा है यहाँ पे, तो एक लेग ब्रेक बॉलर है, तो आपको पीटर हर्टजोग्लू एक दो विकेट निकालते हुए जरूर दिख सकता है इस मैच के लिए। ग्रैंड लीग वगैरह में इसको ट्राई कर लेना। उसके बाद बेंच पे टॉम कूपर तो नहीं खेलेगा, स्पेंसर जॉनसन मेरे हिसाब से हो सकता है और डेविड ग्रैंड बेंच पे देखने को मिल सकते हैं। आप टॉम कूपर की जगह पे यहाँ पे जेक लेहमन कंटिन्यू कर, कर सकता है। अब हेड टू हेड में इनका क्या हुआ था, देखो हेड टू हेड में ट्रेविस हेड तीन मैचेस 116 रन दो विकेट, अच्छा परफॉर्मेंस है। वेस अगर एक मैच खेला था जीरो विकेट। एलेक्स केरी पांच मैचेस में 165 रन, कैलम फर्ग्यूसन पांच मैचेस में 128 रन, जेक लेहमन चार मैचेस में 136 रन, कैमरन वैलेंटे पांच मैच 81 रन सात विकेट। कैमरन वैलेंटे ध्यान रखना, ये एक बॉलिंग ऑलराउंडर है, आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों साइड से आपको डिसेंट पॉइंट्स दे सकता है बैटिंग से और अच्छे खासे पॉइंट दे सकता है अपनी बॉलिंग से। डैनियल ओरल दो मैच उन्नीस रन एक विकेट, जेक वेदरल्ड चार मैचेस एक सौ बहत्तर रन, one seventy two run total इसने किए हैं जेक वेदरल्ड ने। अब यहाँ पे हेड टू हेड देखोगे तो अच्छे प्लेयर्स कौन कौन है, एक तो है ट्रेविस हेड, उसके बाद आता है Alex Carey, Callum Ferguson, Jake Lehmann, Jake Weatherald, Cameron Valente. और फॉर्म और स्टैट्स के अकॉर्डिंग ये दो भी अच्छे हैं, ऐसा नहीं है कि ये दो अच्छे नहीं है, ये दो भी अच्छे हैं। तो सारे प्लेयर जो यहाँ पे आ, मतलब यहाँ पे नाम दिए गए ये प्लेयर्स आपके लिए अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए यहाँ पे दिख सकते हैं। अब वेन्यू पे इनके पांच ही प्लेयर खेले, एक ही मैच इन्होंने वेन्यू पे खेला था। एलेक्स केरी ने तेरह रन किया था, कैलम फर्ग्यूसन ने इस ग्राउंड पे जब मैच खेला था तो 133 रन किए थे, जेक लेहमन 44, हैरी नीलसन आठ, जेक वेदरल्ड ने तीन रन इस ग्राउंड पे किए थे। अब साउथ ऑस्ट्रेलिया का 2019 का स्टैट्स, अब 2019 का स्टैट्स यहाँ पे इनका दिया हुआ है, पूरा देख सकते हो। इतने प्लेयर्स खेले थे तो इतने प्लेयर्स का यहाँ पे स्क्वाड है, जिसमें कैलम फर्ग्यूसन अच्छे फॉर्म में था, एलेक्स केरी बढ़िया फॉर्म में था, ट्रेविस हेड अच्छे फॉर्म में था, जेक लेहमन अच्छे फॉर्म में था, वेदरल्ड अच्छे फॉर्म में था, मतलब डिसेंट फॉर्म में था वेदरल्ड, अभी थोड़ा अच्छा कर रहा है। कैमरॉन वैलेंटे भी डिसेंट परफॉर्मेंस था, हैरी नीलसन का भी डिसेंट परफॉर्मेंस, वेस हैगर का बढ़िया परफॉर्मेंस था, पांच मैचेस में ग्यारह विकेट और डैनियल ओरल दो मैचेस में दो विकेट। अब टोटल इनका ओवरऑल ओडीडी स्टैट्स, अब ओवरऑल स्टैट्स भी यहाँ पे दिया हुआ है, ये भी आप एक बार प्रीफर कर सकते हो, ये भी देख सकते हो, इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा किसको आप पिक कर सकते हो। तो अब बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो सबसे पहला नाम उठ के आता है ट्रेविस हेड का, उसके बाद Alex Carey, Jordan Silk small league के लिए। ग्रैंड लीग में इन प्लेयर्स को ट्राई कर सकते हो, कैलम फर्ग्यूसन है, टिम पेन है, कैलेब जुएल है, कैमरॉन वैलेंटे है, वेस सैगर है, रिली मेरेडिथ है, नाथन एलिस है। अब यहाँ पे कैलेब जुएल और कैलम फर्ग्यूसन, ये दो मेरे लिए मस्ट ट्राई ऑप्शंस है ग्रैंड लीग के अंदर। दोनों अगर चल गए तो आपकी टीम बढ़िया यहाँ पे काम करते हुए दिख सकती है। अब फिलहाल के लिए टीम की बात करें तो फिलहाल के लिए जो टीम मैंने बनाई है उसमें यहाँ पे टिम पेन है, एलेक्स केरी है, कैलेब जुएल है, जॉर्डन सिल्क है, जेक वेदरल्ड है, कैलम फर्ग्यूसन है। ऑलराउंडर से सिर्फ ट्रेविस हेड को लिया हुआ है। बॉलिंग सेक्शन से Nathan Ellis, Riley Meredith, Wes Sager और कैमरॉन वैलेंटे को मैंने रखा है। अब इसमें आप कुछ चेंजेस करना चाहते हो तो देखो यहाँ पे एक चेंज कर सकते हो, बॉलिंग डिपार्टमेंट में कैमरॉन वैलेंटे की जगह पे जैक्सन बर्ड लेकर चल सकते हो। उसके बाद यहाँ पे बैटिंग सेक्शन से कैलेब जेवेल की जगह पे ब्यू वेबस्टर लेकर चल सकते हो, ऐसे भी आप कर सकते हो। और एक दो चेंजेस ऊपर नीचे कर सकते हो। कैलम फर्ग्यूसन नहीं चाहिए, मैकलिस्टर राइट ले लो। ऐसे भी सेवन फोर कॉम्बिनेशन के साथ भी आप जा सकते हो, लेकिन जो मेरा मतलब अगर मैं खेलूँगा तो जो मेरा सिलेक्शन रहेगा वो कुछ ऐसा रहेगा। एक प्लेयर ऊपर नीचे हो सकता है इसमें, जैसे कि जेक वेदरल्ड। अब वेदरल्ड की जगह पे मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ यहाँ पे, किसको पिक करने की जगह सोच रहा हूँ, जेक लेहमन को या फिर यहाँ से हैरी नियलसेन को। इनमें थोड़ा कन्फ्यूजन है, हैरी नियलसेन को लूँ या लेहमन को लूँ या फिर यहाँ पे वेदरल्ड को लूँ। अगर आपको लगता है कौन सही रहेगा तो कमेंट करके बता देना इन तीनों में कौन सही रहेगा। देखते हैं, उसी हिसाब से हम अपना प्लेयर लेने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पे एक मिनी ग्रैंड लीग या ग्रैंड लीग, ग्रैंड लीग में और मिनी ग्रैंड लीग के लिए थोड़ा चेंजेस है यहाँ पे। जैसे कि मैं यहाँ पे जेक वेदरल्ड की जगह पे सीधा सीधा हैरी नियलसेन, कुछ सोचने वाली बात नहीं है इसके अंदर, क्योंकि ये ग्रैंड लीग और मिनी ग्रैंड लीग के अंदर मैं ट्राई करने वाला हूँ। उसके बाद बाकी तो सब तो सेम रहेगा, बाकी में कोई चेंजेस नहीं है। कैप्टन यहाँ पे कैलम फर्ग्यूसन, वाइस कैप्टन यहाँ पे कैलेब जेवेल। आप चाहो तो इसमें एक दो चेंजेस ऊपर नीचे करके ग्रैंड लीग वगैरह ट्राई कर सकते हो। अब अगर आपको इसमें टीम पेन नहीं चाहिए तो टीम पेन को निकाल दो। टीम पेन की जगह पे कोई और बैट्समैन या ऑलराउंडर या फिर आपको अगर बॉलर चाहिए, बर्ड चाहिए, सिडल चाहिए, वोरल चाहिए, एंड्रूज चाहिए और हर्जोग्लू को ट्राई करना चाहते हो तो भी कर सकते हो। मेरेडिथ नहीं चाहिए तो हटा सकते हो, लेकिन ये जो मैं मिनी ग्रैंड लीग और ग्रैंड लीग में लगाऊंगा वो टीम ये रहेगी, कुछ ऐसी यहाँ पे आपको दिखने वाली है। कैप्टन फर्ग्यूसन रहेगा, वाइस कैप्टन मेरा कैलेब जुएल रहेगा। अब आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कर दो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।